स्वागत है आपका YouTube channel the biker AKM और मैं हूं Ashutosh, BIKER TRAVELER EXPLORER। आज हमें showroom Motovault located in Whitefield, Bangalore, Karnataka, India, और हमारे सामने है आज QJ Motors की SRV 300। Yes, this is the bike SRV 300 from QJ Motor. Start करते हैं फ्रंट से। सबसे पहले ओवरव्यू, बाइक को चारों तरफ से देखते हैं कैसी है। तो सामने से हमें सबसे पहले यूएसडी फॉक्स दिख रहे हैं, शाइन करते हुए क्रोम फिनिश में। एसआरवी का, एसआरवी का नंबर प्लेट है। साइड से काफ़ी हैवी इंजन था। हेडलैम्प्स पे QJ Motor की ब्रांडिंग है। यहाँ साइड में है कुछ स्पेसिफिकेशंस, चलिए इसे भी देख लेते हैं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। तो ये है V twin liquid cooled 4 stroke S O S C 8 valves के साथ है। 296 सीसी का इंजन है, 30 H P 26 newton metre torque मिलता है। तमाम स्पेसिफिकेशंस। चलिए हम स्टार्ट करते हैं सामने से। तो सबसे पहले हमारी नज़र जाती है टायर्स पे। टायर्स में काफ़ी अच्छे ग्रिप है। SRV 300 है, 300 सीसी का इंजन है। साइड प्रोफाइल में गोल्डन फिनिश में है engine, golden and grey colour के फिनिश में। चैन ड्राइव है, फुट पैक्स आगे की तरफ हैं क्योंकि ये क्रूज़र बाइक है। सीट काफ़ी छोटी है बट हाइट भी बहुत कम है, एक एडवांटेज है, बट दूसरा सीट थोड़ी छोटी है। पीछे की तरफ चैन के ऊपर कवर्स, टायर्स पीछे के काफ़ी वाइड हैं। पीछे मोनो शॉक एब्जॉर्बर नहीं, डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स हैं। पीछे ये number plate, right hand side में डिस्क ब्रेक विजिबल है। एग्जॉस्ट काफ़ी बड़ा है, मोटा है एंड ट्विन स्पार्क है, इसलिए दो टू इंटू वन एग्जॉस्ट है। Tank QJ Motors gloss finish में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। USD shock absorbers in chrome finish. सामने की तरफ रेडिएटर, because ये लिक्विड कूल्ड इंजन है। आते हैं front view and top view में। तो सामने की तरफ सबसे पहले नज़र जाती है टायर्स पे। टायर्स काफ़ी वाइड हैं, ग्रिप्स काफ़ी अच्छे हैं। बाइक को आप काफ़ी डिग्री तक लीन कर सकते हो, झुका सकते हो। ये रहा number plate slot, SRV 300 लिखा है। ये आयरन रॉड से या कनेक्टेड है। नीचे की तरफ फाइबर मडगार्ड है। USD shock absorbers in silver chrome finish, steel finish. यहाँ पे नंबर प्लेट स्लॉट होता है जनरली, बट इसमें मडगार्ड पे दिया है। This is the headlamp with D R L, QJ Moto की ब्रांडिंग है उसमें, काफ़ी अच्छा डी आर एल है। Turn indicators in L E D, then this, ये काउलिंग दी हुई है हेडलाइट के ऊपर ताकि एक अच्छा लुक आए बाइक को। And finally chump handle bars हैं, क्रूज़र बाइक्स में ऐसे ही होते हैं। रियर व्यू मिरर्स की रॉड पतली है बट इससे हैवी देता तो कुछ अलग दिखती, इंटेंशनली ऐसा दिया होगा। आते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। तो ये फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, आगे की स्लॉट है। टॉप व्यू आप देखो तो कुछ ऐसा है, यहाँ से पूरा ओपन है, क्लीन दिख रहा है। Handle bar again cruiser bikes में ऐसा ही होता है, कुछ में और ज़्यादा बेंड होता है, इसे चंप हैंडल बार बोलते हैं। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखेंगे डिटेल में। Then tank in gloss finish, this is a black colour bike. 13.5 litres इसकी कैपेसिटी है और ये आई थिंक डिटैचेबल होगा, टैंक कैप, टैंक लिड।
Let's come to seat. तो सीट में यहाँ पे इंटेंशनली ये गैप दिया है, मे बी सीट डिटैचेबल हो इसलिए यहाँ पे गैप दिया है। सीट काफ़ी कंफर्टेबल दिख रही है फॉर राइडर, ठीक ठाक है, चौड़ी है। सीट हाइट है 700 हंड्रेड एम एम। पिलियन के लिए यहाँ स्ट्रैप दिया है, बट अनफॉर्चुनेटली पिलियन की सीट काफ़ी छोटी है। बाइक को इंडियन मार्केट में स्ट्रगल करना पड़ सकता है इस वजह से। देन पीछे का मडगार्ड आयरन का है। And finally this is a tail lamp, काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी खूबसूरत, काफ़ी सुंदर है। एलईडी टेल लैम्प है, बहुत ही ब्राइट दिख रही है। देन पीछे की तरफ अगेन QJ Motors की यहाँ ब्रांडिंग है इस फाइबर पार्ट पे, इस असेंबली पे। एलईडी टर्न इंडिकेटर्स हैं। नीचे की तरफ नंबर प्लेट लाइट है। Then SRV 300 number plate slot है यहाँ पे, यानी यहाँ रिफ्लेक्टर लग सकता है। Let's come to instrument cluster. Instrument cluster fully digital है, अभी ऑफ है। तो चलते हैं की की तरफ। की ये है, यहाँ से ऑन करेंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। की को कुछ ऐसे निकालते हैं और की कुछ ऐसे मिलती है, तो इसे बंद करते हैं पहले। तो इसे लॉक करने के लिए, क्लोज करने के लिए बटन प्रेस करके ऐसे ऐसे मोड़ के बंद कर सकते हैं। एंड दोबारा खोलने के लिए बटन दबाया, रामपुरिया चाकू की तरह ओपन हो जाती है और सीधा की स्लॉट में लगा दिया। की स्लॉट में यहाँ पे lock, unlock, ignition on off है और हैंडल लॉक है, तीन ऑप्शंस है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसे ऑन होता है, टू डबल एट। देन यहाँ पे टाइम दिखता है, आरपीएम मीटर है, टैकोमीटर, स्पीडोमीटर है, QJ Motors की ब्रांडिंग है उसके अंदर, फ्यूल इंडिकेटर है एंड यहाँ पे स्पीडोमीटर भी है, ओडोमीटर भी है। इस सब के अलावा यहाँ पे लाइट्स हैं, न्यूट्रल की है, टर्न इंडिकेटर्स हैं, एबीएस लाइट है, हाई बीम लाइट है और भी कुछ लाइट्स हैं जो विजिबल नहीं है यहाँ पे ऑन करने पे, बाइक स्टार्ट करने पे दिखेंगी, जैसे कि फ्यूल वार्निंग है, फ्यूल ख़त्म होने पे वार्निंग की लाइट है, इंजन टेम्परेचर की है, हज़ार लाइट्स है, एबीएस है, इंजन माल फंक्शन है। सो, काफ़ी छोटा सा है, कॉम्पैक्ट सा है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो टैंक पे आता है बट टैंक को टच नहीं कर सकता है। यहाँ से आप क्लियरली देख रहे हैं, टच नहीं करेगा। गैप है ऑलमोस्ट हाफ इंच का या 10 सेंटीमीटर या 15 सेंटीमीटर्स का। Let's come to buttons. तो लेफ्ट हैंड साइड में है बटन, हाई बीम की है बटन पहले ये, या पास लाइट है। नीचे है मेन्यू बटन्स हैं जो एंटर और सेलेक्ट का ऑप्शन प्रोवाइड करती हैं इन बटन में। High beam low beam button है लाइट्स के लिए, टर्न इंडिकेटर्स बटन है, then horn button. Right hand side में ये बैकलाइट के साथ है ब्लू कलर में, इंजन किल स्विच है, प्लेन एंड सिंपल, बैकलाइट काफ़ी अच्छी है, hazard lights, then engine start button. This is clutch lever जो एडजस्टेबल नहीं है बट काफ़ी सॉफ्ट है, यहाँ पे कवरिंग है, एडजस्टेबल नहीं है, ऐसा ही जनरली और सब बाइक्स में होता है। This is brake lever, चार पॉइंट्स हैं, एडजस्टेबल है, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने हाथ के अकॉर्डिंग कितना बड़ा छोटा है आप एडजस्ट कर सकते हैं। This is the brake lever, this is the oil chamber for front disc brake.
And this is rear view mirror, classical है, राउंड शेप में है। कितना इफेक्टिव होगा चलाने पता चलेगा। इसमें मैं दिख रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आते हैं फिर से सामने की तरफ, हेडलैम्प को देखते हैं हाई बीम पे कैसा दिखता है। डी आर एल्स ऑन है अभी, ये हाई बीम पे है, पास लाइट प्रेस करने पे। अगर लो बीम पे करेंगे तो आधा जलेगा। दिस इज टेल लैम्प, आपने देखा काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ब्राइट है। टर्न इंडिकेटर्स, अब देखते हैं ब्रेक के साथ, तो ये ब्रेक ऑन प्रेस करने पे ऐसा दिखता है, काफ़ी ब्राइट है। आते हैं थोड़ा सा साइड में, साइड प्रोफाइल पीछे से देखते हैं तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, बेहतरीन ग्लॉसी फिनिश में। और ये की स्लॉट है, मे बी सीट को ओपन करने के लिए या बैटरी बॉक्स को ओपन करने के लिए। देन यहाँ पे जो टैंक पे नज़र जा रही है, बहुत ही बेहतरीन 300 जो बोल्ड में लिखा हुआ है, 300 सीसी है ये QJ Motors का। टैंक काफ़ी छोटा है, स्लीक है, बट दिखने में छोटा है, कैपेसिटी अच्छी खासी है 13 लीटर्स की। यह है फाइबर का कवर है, बैटरी बॉक्स यहाँ हो सकता है, टूल किट हो सकती है, SRV 300 की ब्रांडिंग है। पीछे की तरफ ये आयरन का पार्ट है जो आयरन के मडगार्ड को होल्ड करता है। एंड ये गोल्डन कलर की लाइन पीछे तक आती है, काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है। स्प्रिंग शॉक एब्जॉर्बर्स हैं, ऑयल डैम्प्ड है, एडजस्टेबल है, symmetrical on the right hand side. SRV 300 का cap cover and QJ motor 300 golden lining के साथ tank. This is the SRV 300 branding है, एयर फिल्टर बॉक्स है ये। Now it's time for wheel assembly. आते हैं फ्रंट व्हील पे, यहाँ पे डिस्क ब्रेक है, रिम है, अलॉय रिम्स हैं, यूएसडी है, रिफ्लेक्टर्स हैं, डिस्क ब्रेक है, सब कुछ देखते हैं। तो USD telescopic USD shock absorbers मिलते हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ है उसकी। यहाँ पे ट्रैवल भी अच्छा मिल जाएगा, कंप्रेशन रिबाउंड देखने से लग रहा है। यूएसडी पे रिफ्लेक्टर्स हैं, ये है आयरन की स्ट्रिप जो कनेक्ट करती है फाइबर के मडगार्ड को, होल्ड करती है। देन यहाँ पे फिर से ये कनेक्ट करता है, एक रॉड है। नीचे की तरफ है डिस्क ब्रेक, QJ motor लिखा हुआ है, हो सकता है QJ Motor का अपना डिस्क ब्रेक हो। डिस्क साइज है 280 mm विथ ABS रिंग, इसमें डुअल चैनल ABS है इस बाइक में। एंड ये कनेक्ट करता है नंबर प्लेट को। टायर की ब्रांड है CST। एंड टायर देखने में लग रहा है रेडियल तो नहीं है, बट आप काफ़ी डिग्री तक बाइक को झुका सकते हो हाई स्पीड पे। सिंस ये क्रूज़र बाइक है तो आप ज़्यादा स्पीड में नहीं चलाओ तो अच्छा होगा। टायर की साइज़ है 120 बाई 80 बाई 16, 16 इंचेस के टायर हैं। आते हैं दूसरी तरफ, 12 स्पोक्स दिखते हैं रिम में, लाइट थोड़ी कम है बट मैनेज कर लेंगे। तो 12 स्पोक्स हैं, USD shock absorbers again same, number plate slot है ऊपर की तरफ एंड ट्यूबलेस टायर है। ये रहा वॉल्व और यहाँ पे 12 स्पोक्स हैं, इवन दो ये अलॉय रिम्स हैं बट स्पोक्स ज़्यादा हैं। एंड यहाँ पे अगेन आप साइज़ दे सकते हैं 120 बाई 80 बाई 16, 16 इंचेस के हैं, काफ़ी छोटे टायर हैं, जनरली 17 इंचेस के होते हैं। आते हैं रियर व्हील्स के तरफ, रियर व्हील के तरफ तो ये है शॉक एब्जॉर्बर्स जो एडजस्टेबल है, ऑयल डैम्ड है। जनरली बाइक्स में मोनो आता है बट ये क्रूज़र बाइक है तो डुअल शॉक एब्जॉर्बर सही है। And this is the swing arm.
डिस्क ब्रेक है 240 mm का है, एबीएस रिंग के साथ है, डुअल चैनल एबीएस है इस बाइक में। एंड ये डिस्क ब्रेक पे ब्रांड नहीं लिखा है कुछ भी। टायर पे आते हैं, टायर भी काफ़ी वाइड है, 150 बाई 80 बाई 15, 15 इंचेस के हैं, आगे के 16, पीछे के 15, पीछे के और छोटे हैं, बट काफ़ी चौड़ा है पीछे का टायर, काफ़ी चौड़ा है कंपेयर टू फ्रंट। इस साइड में ये चेन स्प्रॉकेट है, चेन स्प्रॉकेट की साइज़ काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी बड़ा है अगर कंपेयर करें और बाइक से तो, क्रूज़र बाइक से भी। एंड उसके ऊपर है कवर फाइबर का, swing arms. And finally it's time for bike का दिल। बाइक के दिल की तरफ आते हैं। यहाँ पे है दिल गोल्डन एंड ग्रे कलर में, बट उसके पहले दिल को ठंडा रखने के लिए ये है रेडिएटर, क्योंकि इसका इंजन है लिक्विड कूल्ड, काफ़ी गर्म होगा, ट्विन स्पार्क है, तो फाइबर की कवरिंग के साथ है रेडिएटर। ये है कैप फॉर रेडिएटर, और यहाँ पे कुछ कवरिंग है, आयरन की है ये कवरिंग। एंड यहाँ से फ़ैन विजिबल है, नीचे की तरफ हॉर्न है, और यहाँ से निकलता है स्टार्टर मोटर भी है, यहाँ से निकलता है एग्जॉस्ट, एक एक सिलेंडर से, आगे वाले सिलेंडर से यहाँ से, दूसरे वाले सिलेंडर से इधर से, और टू इन वन एग्जॉस्ट है। और ये पीछे की तरफ आके यहाँ पे मर्ज होता है। इसके बाद ये पीछे की तरफ आता है, काफ़ी चौड़ा है, ये आयरन की कवरिंग के साथ है। और साउंड भी देखेंगे थोड़ी देर में, एग्जॉस्ट साउंड कैसा है, पीछे काफ़ी वाइड है। आते हैं लेफ्ट साइड में दोबारा, तो यहाँ पे ये फ्रेम है, चेसिस है, 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर का चार्जर मिल जाता है, आप अपना फ़ोन कुछ भी चार्ज कर सकते हैं, यहाँ लगा के पॉकेट में भी रख सकते हैं, बस आपके हैंडल में नहीं फंसना चाहिए वो। And this is the twin cylinder, दो स्पार्क्स के साथ। आगे स्टार्टर मोटर था, हॉर्न है, एंड ये दो सिलेंडर्स हैं, 296 सीसी दोनों मिलके बनाते हैं डिस्प्लेसमेंट। और यहाँ पे है फ्यूल इंजेक्शन या जो भी होगा, फ्यूल सप्लाई, ये सब कवर किया है फाइबर से। ये दोनों सिलेंडर्स वी शेप में हैं, आप ध्यान से देखो वी शेप है। SRV 300 V का भी एक लाइन ज़्यादा झुका हुआ है क्योंकि सिलेंडर भी एक ज़्यादा झुका हुआ है। इंजन पे है QJ Motors की ब्रांडिंग और ये गोल्डन और ग्रे कॉम्बिनेशन में है। इससे हमें पावर मिल जाता है 13.3 HP at 9000 RPM and 26 newton metre at 5000 RPM torque है। आते हैं इंजन के राइट हैंड साइड में, यहाँ पे थोड़ा एक्सपोजर बढ़ाते हैं क्योंकि लाइट कम है। This is the engine oil cap, golden colour का मोटर है या इंजन का पार्ट कह सकते हैं इसे भी। एंड यहाँ पे सब कुछ विजिबल है, कवर्ड होते हुए। नेकेड बाइक नहीं, क्रूज़र बाइक है, बट फिर भी हम देख सकते हैं यहाँ पे इंजन ऑयल लेवल यहाँ से दिखेगा, क्लच वायर है ये, पीछे है रियर डिस्क ब्रेक का ऑयल चैम्बर।
आगे की तरफ वहाँ पे स्टार्टर मोटर, जैसा मैंने पहले ही बताया। अब आते हैं बाइक के डायमेंशंस पे, लेंथ विथ हाइट देख लेते हैं। बट सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसमें सीट हाइट की बात करें। ये क्रूज़र बाइक है, क्रूज़र बाइक की सीट हाइट कम होती है, बट इसमें बहुत ही कम है, 700 mm है। सीट छोटी है बट हाइट कम है, इसलिए एक एडवांटेज है कि इंडियन मार्केट में फीमेल्स को ये बाइक काफ़ी अट्रैक्ट करेगी, फीमेल कस्टमर्स को, क्योंकि एवरेज हाइट है इंडियन फीमेल्स की 5 फीट और ये आराम से 5 फीट का बंदा या बंदी चला सकते हैं। और यहाँ पे पिलियन का फुटरेस्ट राइडर सीट के नीचे आता है, क्योंकि ये क्रूज़र बाइक है और सीट भी छोटी है, तो आपका पिलियन आगे को बैठे चिपक के, जोक सपाट तो थोड़ा आगे होके बैठेगा तो उसका पैर यहाँ पे आएगा और राइडर का पैर आगे की तरफ, क्योंकि ये क्रूज़र बाइक की ऐसी डिज़ाइन होती है। और ये कुछ असेंबली है, इससे कनेक्टेड है और इसमें नंबर ऑफ़ गियर्स हैं, ये है gear lever, number of gears हैं 6, एक नीचे 5 ऊपर। शूज़ आपके गंदे होने, जैसे मेरे गंदे हो गए, नया शूज़ खरीदना है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, सस्ता सा कोई अच्छा सा टिकाऊ जूता। और ये लीवर है, ऐसे कनेक्टेड है। और ये side stand with cutout, obviously बात है आजकल हर बाइक में कटआउट रहता है। ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है इसमें 160 mm, बाइक का वेट है 164 kg, तो आसानी से हर कोई इसे हैंडल कर लेगा। And this is the brake lever right hand side पे। ग्राउंड क्लियरेंस जैसे मैंने कहा 160 mm है, तो संभाल के चलाना है आपको। And now it's time for exhaust. अब फाइनली आते हैं बाइक के डायमेंशंस पे, तो इसकी ओवरऑल लेंथ है 2110 mm, विड्थ है 850 mm, हाइट है 1100 mm, व्हील बेस इसका 1400 mm है और चेसिस टाइप है बेसिनेट टाइप। बाइक की टॉप स्पीड है 150 किलोमीटर पर आवर, माइलेज है 30 to 35 kilometre पर लीटर। ये अवेलेबल है चार कलर्स में, green, black, orange and red. And the prices are green colour three lakh forty nine thousand rupees, other colors black, orange, red are three lakh fifty nine thousand rupees, exclusive showroom price India. This was all about QJ SRV 300. I am sure आपको ये बाइक अच्छी लगी होगी। आपको बाइक अच्छी लगी तो इसको आप ऑप्शंस में रख सकते हो। अगर आप बाइक लेना चाहते हो तो इसे ले सकते हो। दूसरों की नहीं सुनना, आपको बाइक अच्छी लगी तो आप बाइक लेना। और आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करने में दूसरों के नहीं सुनना, नंबर्स को नहीं देखना। आपको वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आपको वीडियो अच्छी लगी और आप अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना, भूलना नहीं। आप आप सब्सक्राइब करोगे तभी नंबर्स बढ़ेंगे, नंबर्स बढ़ने पे नहीं सब्सक्राइब करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो नंबर्स बढ़ते हैं। मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में।